कोरोना के केसेस हर दिन बढ़ते जा रहे हैं और इसे बीच में बहुत सारी जगाहों से ओक्सिजन की कमी की खबरे सुनने मिल रही हैं COVID महामारी बढ़ने के साथ साथ ही Medical Oxygen की मांग ज्याद होने लगी है और इसी मांग की पूर्ती के लिए Counseling of Scientific and Industrial Research IIP और दुर्गापुर स्थित CMERI यानि की Central Mechanical Engineering Research Institute ने Oxygen Concentrator बनाया है इस मशीन के थुरू Oxygen की कमी को दूर किया जा सकेगा और तो और किसी होस्पिटल में बहुत जल्दी Oxygen Plant लगाया जा सकेगा जहां Oxygen Concentrator के डिमांड इतनी है वहीं आपके लिए ये जानना जरूरी है कि ये क्या होता है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Oxygen Concentrator क्या होता है और ये मशीन काम कैसे करती है और उसके related और भी चीज़ें तो ये वीडियो को एकदम आखरी तक देखेगा और अगर आपको भी कोई भी doubts आते हैं तो हमारे comment box में comment करकर हमसे पूछ सकते हैं आएए शुरू करते हैं जब भी किसी patient के blood में oxygen की मात्रा कम हो जाती है यानि कि उसका SpO2 level कम हो जाता है तो उसे pure oxygen की जरूरत पड़ती है इसलिए उस time डॉक्टर oxygen concentrator यूज करने के लिए बोलते हैं असान भाशा में बताऊं तो oxygen concentrator हवा में से oxygen बनाने का काम करता है मशीन के अंदर से जो pure oxygen patient को मिलता है वो 93% से 95% तर pure oxygen रहता है और ये मशीन का oxygen dry होता है इसलिए से patient को जब दिया जाता है तो direct oxygen देने की बज़ाए oxygen humidifier bottle में से ही pass करकर ये दिया जाता है oxygen concentrator के advantages के अम में बात करूं तो अब तक hospitals में बाहर से oxygen की supply की जाती है इसके लिए hospitals में pipeline बीची हुआ करती है मुश्किल situations में oxygen की कमी होती ही है ऐसे situations ना आए इसलिए CSIR ने oxygen concentrator को बनाया है जो बहुत जल्द ही market में उतरेगा इस machine को hospitals अपनी campus में लगा कर oxygen gas बना सकते हैं अब बात आती है कि machine काम कैसे करती है यानि कि इसमें oxygen कैसे बनाते हैं oxygen concentrator unit हवा से oxygen बनाएगी और इसमें pressure swing absorption technique यानि कि PSA का यूज किया जाएगा PSA technique में हवा सोखने वाले कुछ materials लगाए जाते हैं जो हवा से oxygen को अलग करने में help किया करते हैं हवा में 70% nitrogen और 20% oxygen होता है और PSA technique में हवा में oxygen को अलग कर लिया जाता है ये machine को लगाने की बात करें तो मैं बता दू कि CSIR के हिसाब से hospital में on-site जो भी oxygen plant बनाने में concentrator का यूज किया जा सकता है इसे hospital campus में कहीं भी लगाया जा सकेगा और 50-100 वर्ग foot के धाके इलाके में ये plant लगाया जा सकता है ये machine बहुत जल मार्केट में होगी और hospitals इसे खरीद कर अपना plant लगा सकेंगे इस plant की सबसे बड़ी खासियत ये होगी कि ये प्रती मिनिट 500 लीटर तक oxygen इसमें बनाया जा सकेगा PSA टेक्निक के बारे में मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि इस टेक्निक का सबसे बड़ा advantage ये है कि इसे room temperature पर use किया जा सकता है बाकी टेक्निक की बात करें तो इसमें जो machine होती है उनको कारियोजेनिक यानि की वर्फ बना देने वाले ताफमान पर रखना होता है तब ही उससे oxygen बन पाता है CSIR ने concentrator की तरह एक और oxygen enrichment unit का विकास किया है लेकिन इसकी जो शमता है वो काफी कम है ये unit एक मिनिट में 10 से 30 लीटर तक ही oxygen बना सकती है इस unit में भी air compressor का use होता है जो हवा से oxygen लेता है ये machine अब छोटे hospitals भी use कर पाएंगे बड़े hospital हो में अपना oxygen enrichment plant होता है लेकिन छोटे hospital अपने खर्च के लिए cylinder based जो system होता है उसे लगाते है इस system को बार बार भरना होता है concentrator के थूँ hospitals अपना unit लगा सकेंगे और उस oxygen को pipeline जो है उसके जरिये patient तक पहुचा सकेंगे cylinder की comparison में इस पर खर्च बेहत कमाएगा किसी भी व्यक्ति के लिए ज़रूरत से अधिक oxygen देना भी नुकसान दायक होता है ज्यादा oxygen supply से patient को neurotoxicity या फिर hyperoxya जैसी problems का सामना करना पड़ सकता है जैसे जब एक छोटे बच्चे को अधिक समय तक oxygen देना पड़ता है तो उनके फेफडो और जो आँखें होती है उनमें समस्या उत्पन होने लगती है इसी तरह किसी भी व्यक्ति को जरूरत से अधिक oxygen देना भी नुकसान दायक हो सकता है तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी oxygen concentrator के बारे में जो आपके लिए जानना बेहत जरूरी है अगर आपको भी कोई डाउट हो तो हमारे comment section में comment करकर हमसे पूछ सकते हैं अगर आपको हमारा आज का ही वीडियो अच्छा लगा हूँ तो इसे like और share जरूर करें चैनल वीफ ओव इनोवेटव को हमारे subscribe नहीं किया है तो please करें हिदी बेल icon and select all मैं मिलती हूँ आप सगले वीडियो में till then take care and stay safe and yes stay at home कोरोना के cases हर दिन बढ़ते जा रहे हैं और इसे बीच में बहुत सारी जगाहों से oxygen की कमी की खबरे सुनने मिल रही है COVID महमारी बढ़ने के साथ साथ ही medical oxygen की मांग ज्याद होने लगी है और इसी मांग की पूर्ती के लिए Counseling of Scientific and Industrial Research IIP और दुरगापुस्थित CMERI यानि की Central Mechanical Engineering Research Institute ने oxygen concentrator बनाया है इस मशीन की थूँ oxygen की कमी को दूर किया जा सकेगा और तो और किसी होस्पिटल में बहुत जल्दी oxygen प्लांट लगाया जा सकेगा जहाँ oxygen concentrator के demand इतनी है वहीं आपके लिए ये जानना जरूरी है कि ये क्या होता है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि oxygen concentrator क्या होता है और ये मशीन काम कैसे करती है और उसके related और भी चीज़े तो ये वीडियो को एकदम आखरी तक देखेगा और अगर आपको भी कोई भी doubts आते हैं तो हमारे comment box में comment करकर हमसे पूछ सकते हैं आएए शुरू करते हैं जब भी किसी patient के blood में oxygen की मात्रा कम हो जाती है यानि कि उसका spo2 level कम हो जाता है तो उसे pure oxygen की जरूरत पड़ती है इसलिए उस time doctor oxygen concentrator यूज करने के लिए बोलते हैं असान भाशा में बताऊं तो oxygen concentrator हवा में से oxygen बनाने का काम करता है मशीन के अंदर से जो pure oxygen patient को मिलता है वो 93% से 95% तक pure oxygen रहता है और ये machine का oxygen dry होता है इसलिए से patient को जब दिया जाता है तो direct oxygen देने की बजाए oxygen humidifier bottle में से ही पास करकर ये दिया जाता है oxygen concentrator के advantages के हम में बात करूँ तो अब तक hospitals में बाहर से oxygen की supply की जाती है इसके लिए hospitals में pipeline बिची हुआ करती है मुश्किल situations में oxygen की कमी होती ही है ऐसे situations ना आए इसलिए CSIR ने oxygen concentrator को बनाया है जो बहुत जल्द ही market में उतरेगा इस machine को hospitals अपनी campus में लगा कर oxygen gas बना सकते हैं अब बात आती है कि machine काम कैसे करती है यानि कि इसमें oxygen कैसे बनाते हैं oxygen concentrator unit हवा से oxygen बनाएगी और इसमें pressure swing absorption technique यानि कि PSA का यूज किया जाएगा